वेलकम to MarvelFutureFight Hindi India. तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक बंदे का कमेंट है कि भाई स्पाइडरमैन के साथ में बेस्ट टीम बताओ। देखो स्पाइडरमैन के साथ में कोई भी टीम ले सकते हो, बस तुम्हारे पास में वो अवेकन और टीयर थ्री होना चाहिए विद वर्ल्ड बॉस लेजेंड में यूज़ करने के लिए। कहाँ पे? वर्ल्ड बॉस लेजेंड में यूज़ करने के लिए कम से कम टीयर थ्री या अवेकन चाहिए कैरेक्टर स्पाइडरमैन के साथ में यूज़ करने के लिए। स्पाइडरमैन सबसे पहले टीयर थ्री होना चाहिए, अगर वो टीयर थ्री है तो तुम हाँ वर्ल्ड बॉस लेजेंड में मेपिस्टो में नल मेपिस्टो में यूज़ कर सकते हो। एंड प्लस उसके बाद में जो मेन डिटेल है वो बताता हूँ अभी। चायच्या गावात टीम बोनस में क्लिक करो। टीम बोनस में क्लिक करने के बाद में यहाँ पर तुम्हें स्पाइडरमैन शो होगा। स्पाइडरमैन पे क्लिक करो। स्पाइडरमैन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर तुमको कई सारी टीम मिल जाएगी, बट ये जो टीम है ये टीम उतनी अच्छी नहीं है जितना हमको दिख रहा है। तुमको अटैक करने के लिए या world boss legend Knull Mephisto clear करने के लिए अच्छी टीम चाहिए जिसमें लीडरशिप कैरेक्टर हो, सपोर्ट कैरेक्टर हो। तो अभी सपोर्ट कैरेक्टर की एक तुमको वीडियो देखनी पड़ेगी, वो मैंने बना रखी है जिसमें सपोर्ट कैरेक्टर है, कौन कौन से सस्ते वाले सपोर्ट कैरेक्टर है जिनके पास में अवेकन या टीयर थ्री है वो देख लो। और वे वे उसके बाद में वाइट फॉक्स है, टास्क मास्टर है, हेला है, इबोनी माओ है, उसके बाद में अभी एशियंट बनाई है leadership character as a support character, वो भी एक काफ़ी अच्छे कैरेक्टर है। ऐसे कई सारे कैरेक्टर आए हैं तो वो मैंने वीडियो बना दिया है, तो वो देख लो। सपोर्ट कैरेक्टर थोड़ा पुराना पुराना वीडियो ज़रूर है बट देख लो। उसके बाद में लीडरशिप कैरेक्टर, तो उसके ऊपर एक वीडियो बना रखा है, तो लीडरशिप कैरेक्टर का वो वाला वीडियो देख लो। उसमें लीडरशिप कैरेक्टर कौन कौन से हैं, कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे और उसको कैसे टीयर थ्री करना है या अवेकन करना है, उसके बारे में मैंने बता दिया है, तो वो जाके देख लो। और सपोर्ट कैरेक्टर का बना के रखा है। रिपीट अगेन, एक अभी टीम अभी टीम बारी बताता हूँ, ठीक है। अभी जैसे एग्जांपल वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट यूज़ करना है तो वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में तुम लोग टीयर टू कैरेक्टर या सिक्स स्टार कैरेक्टर इस्तेमाल आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो। वहाँ पर मैं तुमको समझो कोई लीडरशिप कैरेक्टर की ज़रूरत है, जैसे एग्जांपल फिजिकल अटैक का तुमको बढ़ाना है स्पाइडरमैन का, तो फिजिकल अटैक कैरेक्टर बढ़ाने के लिए तुमको फिजिकल अटैक बढ़ाने के लिए तुमको कॉम्बैट टाइप का कैरेक्टर उठाना पड़ेगा जिसमें फिजिकल अटैक इंक्रीज होता हो, और वो स्पाइडरमैन जैसे कैरेक्टर या बाकी अदर कैरेक्टर को लीडरशिप प्रोवाइड करते हो, ऐसे कैरेक्टर को देखना पड़ेगा। उसलिए तुमको एक वीडियो देखनी पड़ेगी लीडरशिप कैरेक्टर्स, ठीक है। तो वो यूट्यूब पर जाके सर्च मारना leadership characters MFF in India, तुमको मिल जाएगा। लीडरशिप कैरेक्टर की एक वीडियो बना रखी है मैंने, तो उसमें लीडरशिप वाले कैरेक्टर कितने हैं, कौन से हैं, कैसे है और पावर किस किस को शेयर करते हैं, उसके बारे में मैंने पूरा गाइड वीडियो बना रखा है, तो वो देख लेना। उसके बाद में अभी मैंने मुद्दे की बात ये बता रहा था मैं कि लीडरशिप इसमें कौन कौन से टीम तुम सेट कर सकते हो वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में। लेजेंड का भी बताऊंगा, लेजेंड में थोड़े टीयर थ्री और अवेकन कैरेक्टर लगते हैं, तो यहाँ पर मैं तुम यूज़ कर सकते हो जो भी तुम्हारे पास में कैरेक्टर है वो।
बीस्ट है, बीस्ट के पास में फिजिकल अटैक है 45% फिजिकल अटैक, तो ये कैरेक्टर इस्तेमाल कर सकते हो स्पाइडरमैन को एटी के बढ़ाने के लिए। यहाँ पर जैसे मैंने फिजिकल अटैक वाला कैरेक्टर लगाया, स्पाइडरमैन का यहाँ पर एटी के बढ़ जाएगा, चमाला, ठीक है। अब यहाँ पर देखो फोर्टी सिक्स थाउजेंड यहाँ पर स्पाइडरमैन का जो एटी के वो चला गया, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर मैं अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो थर्टी सेवन थाउजेंड चला जाता है, और वापस से सेट करता हूँ तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड जा रहा है। तो लीडरशिप की वजह से यहाँ पर मैं स्पाइडरमैन का जो एटी के है वो बढ़ रहा है। तो ऐसे सेम तुमको वर्ल्ड बॉस लेजेंड में करना पड़ेगा, बट यहाँ पर मैं वर्ल्ड बॉस लेजेंड में इस्तेमाल करने के लिए तुमको कम से कम एक टीयर थ्री कैरेक्टर या एक अवेकन कैरेक्टर लगेगा, एक सपोर्ट कैरेक्टर और एक लीडरशिप कैरेक्टर। और जिस कैरेक्टर से तुम स्टेज क्लियर करने वाले हो वो कैरेक्टर टीयर थ्री या अवेकन चाहिए, जो भी कैरेक्टर होगा वो, जो भी होगा वो। अब यहाँ पर मैं मेरे पास है टीयर थ्री सेक्शन में, कॉम्बैट सेक्शन में जो एटी के ऑल अटैक बढ़ा दे उन कैरेक्टर को लेना पड़ेगा। तो उन कैरेक्टर को पहले टीयर थ्री अवेकन कर लो, जो भी तुम्हारे पास में होगा वो। यहाँ पर मैं मेरे पास में है कैप्टन अमेरिका चावेस, ठीक है। अभी चावेस को मैंने अवेकन कर लिया था कुछ दिनों पहले, तो चावेस के पास में लीडरशिप है ऑल कैरेक्टर्स के लिए increase all basic attack thirty percent, तो ये थर्टी परसेंट का ऑल अटैक प्रोवाइड कर रही है स्पाइडरमैन के लिए। तो यहाँ पर मैं फोर्टी थ्री परसेंट का जो है यहाँ पर मैं स्पाइडरमैन का एटी के जा रहा है, forty three thousand, forty three thousand eighty के जा रहा है यहाँ पर मैं अमेरिका चावेस का वजह से। तुम्हारे इसमें थर्टी फोर भी जा सकता है, फोर्टी फाइव भी जा सकता है, फोर्टी थाउजेंड भी जा सकता है, थर्टी नाइन थाउजेंड भी जा सकता है, तुम्हारे कॉमिक कार्ड एंड तुम्हारे बिल्ड के हिसाब से। इसलिए स्पाइडरमैन का बिल्ड वीडियो भी रिकमेंड कर रहा हूँ, तो वो जाके देख लेना या यूट्यूब पर सर्च मार लेना स्पाइडरमैन बिल्ड वीडियो और मेरे चैनल का नाम जोड़ देना MFF Hindi India, search मारना, सर्च मारने के बाद में तुमको वीडियो मिल जाएगा। एंड मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में वहाँ पे जाना, वहाँ पर मैं कैरेक्टर की बिल्ड वीडियो की प्लेलिस्ट है वो चेक कर सकते हो, उसमें काफ़ी सारे कैरेक्टर की बिल्ड वीडियो बना के रखी हुई है, तो वो देखो उसमें कैसे बिल्ड क्या है वो देखो एंड उसे सीखो एंड वैसा ही उसको बिल्ड करने की कोशिश करो, जिससे तुम्हारा जो कि स्पाइडरमैन है या बाकी अदर कैरेक्टर है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेंगे एंड उनका परफॉर्मेंस भी बहुत तगड़े लेवल का बनेगा। एंड अमेरिका चावेस अगर तुम्हारे पास में नहीं है तो तुम अदर कैरेक्टर सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी तुम्हारे पास में होगा वो, जिसके पास में कूल लीडरशिप होगी वो। एग्जाम्पल के लिए uh, जैसे अभी मैंने बताया था कुछ ऐसे लीडरशिप कैरेक्टर जिनका तुम इस्तेमाल कर सकते हो। एंड अदर यहाँ पर मैं वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में तो tier two character six star character आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे ये मेरे पास में एजेंट वेनम है, तो एजेंट वेनम का थर्टी परसेंट फिजिकल अटैक है ऑल कैरेक्टर्स के लिए, तो ये लीडरशिप में आसानी से इस्तेमाल कर सकता हूँ स्पाइडरमैन के लिए। तो ये वो अल्टीमेट की खासियत है, लेकिन लेजेंड की खासियत ये है कि वो बाकी टीयर टू कैरेक्टर या सिक्स स्टार कैरेक्टर वहाँ यूज़ करने देगा नहीं। वहाँ पर मैं तुमको एक तो कम्प्लीटली पूरा टीयर थ्री या फिर कम्प्लीटली पूरा अवेकन कैरेक्टर लेके जाना पड़ेगा, तभी वहाँ पर यूज़ कर पाऊँगे वर्ल्ड बॉस लेजेंड में। तो अभी यहाँ पे चलो वर्ल्ड बॉस लेजेंड में चलते हैं।
नल में चलते हैं। तो नल का कोई भी स्टेजेस ले लो, लेवल वन लेवल टू जो भी तुमको पसंद होगा वो, और जो भी स्टेजेस लिया वहाँ पे तुम लोग कैरेक्टर सेट कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पर मैं साइक्लॉप के पास में इंक्रीज ऑल बेसिक अटैक है और ऑल बेसिक डिफेंस है, तो अटैक भी है और डिफेंस भी है, तो इस वाले कैरेक्टर का लीडरशिप का इस्तेमाल भी स्पाइडरमैन के लिए कर सकते हो, क्योंकि ये सभी कैरेक्टर्स के लिए ऑल अटैक प्रोवाइड कर रहा है इसलिए तो ये कैरेक्टर का चाहो तो इस्तेमाल कर सकते हो। अगर तुम्हारे पास में अदर कैरेक्टर नहीं है, ऐसी कंडीशन है, तो उस कंडीशन में भी साइक्लॉप का इस्तेमाल कर सकते हो। साइक्लॉप के अलावा और भी बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर है जिनके पास में लीडरशिप में ऑल कैरेक्टर्स के लिए ऑल अटैक प्रोवाइड करने वाले कैरेक्टर्स है। जैसा अभी मैंने बताया था America Chavez thirty percent increase all attack all characters के लिए, तो वैसे वाले कैरेक्टर का इस्तेमाल तुम्हें करना है कैरेक्टर का एटी के बढ़ाने के लिए और वर्बॉस वर्बॉस लेजेंड क्लियर करने के लिए, नल मेफिस्टो में क्लियर करने के लिए ये टीयर थ्री कैरेक्टर या अवेकन कैरेक्टर की नीड पड़ेगी, इसलिए इनको टीयर थ्री और अवेकन करना ज़रूरी है अगर तुमको सीरियसली वो स्टेज में प्ले करना है तो, तो आगे पर चलते हैं। तो यहाँ पर मैं तुम जो है विंटर सोल्जर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिसके पास में सपोर्ट है, सॉरी मैं लीडरशिप बोल रहा था, तो इसके पास में ऑल कैरेक्टर्स के लिए लीडरशिप प्रोवाइड है थर्टी परसेंट का ऑल फिजिकल अटैक, तो ये भी कैरेक्टर थोड़ा बहुत फिजिकल अटैक प्रोवाइड कर देगा ऑल कैरेक्टर्स के लिए, तो इसके साथ में भी स्पाइडरमैन यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसका फोर्टी थ्री थाउजेंड एटी के दिखा रहा है, जैसे कि मैंने अभी चेक करके बताया था। अगर फोर्टी थ्री थाउजेंड एटी के कम है तो यहाँ पर मैं तुम हायर एटी के वाले कैरेक्टर इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे एग्जांपल अभी यहाँ पर मैं इसके जगह पे यूज़ करता हूँ कोई अदर कैरेक्टर जो इसको थोड़ा बहुत और ज़्यादा एटी के प्रोवाइड करता हो। अमेरिका चौबीस थर्टी परसेंट दे रही है। गमोरा, अरे हाँ गमोरा, गमोरा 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 के पास में अच्छी खासी लीडरशिप है, वो कैरेक्टर काफ़ी अच्छी लीडरशिप प्रोवाइड करती है, तो उस कैरेक्टर को भी स्पीड टाइप कैटेगरी की लीडरशिप के लिए मतलब इस्तेमाल कर सकते हो स्पीड टाइप कैरेक्टर के लिए। अब एक एग्जांपल मैं दिखा देता हूँ, कोई भी कैरेक्टर ले लो, उसके साथ टीम सेटअप करना है तुमको, तो कोई भी ऐसा लीडरशिप कैरेक्टर ले सकते हो जो उस कैरेक्टर के एटीके को बढ़ाए, उसको डैमेज को बढ़ाए, ठीक है, उसका वैसा लीडरशिप लाइक कैरेक्टर ले सकते हो। उसके लिए तुमको लीडरशिप की वीडियो एंड सपोर्ट कैरेक्टर की वीडियो देखना पड़ेगा। तो अभी जो गमोरा है उसको देखते हैं हम लोग सबसे पहले, किधर गए गमोरा, ये रही। स्पीड टाइप कैरेक्टर्स के लिए 55% इंक्रीज फिजिकल अटैक, तो ये स्पीड टाइप कैरेक्टर जो है उनके लिए 55% फिजिकल अटैक इंक्रीज कर रही है, तो इसका लीडरशिप का इस्तेमाल तुम लोग कर सकते हो। अब इसको दिखाने के लिए एग्जांपल मेरे को वहीं पे जाना पड़ेगा टीम सेटअप में, और यहाँ पे करके दिखाता हूँ।
ये मैंने लूना स्नो वाइट फॉक्स पकड़ लिया सपोर्ट कैरेक्टर के लिए, ठीक है। वाइट फॉक्स के पास में जो सपोर्ट बोनस है, ये स्किल गया, ये टीयर टू बोनस पकड़ा। ये टीयर टू बोनस में यहाँ पर मैं ऑल ऑल कैरेक्टर्स के लिए जो भी इसके साथ में टीम अप सेट करेंगे उसमें and leadership character with leadership, यहाँ पर मैं सभी कैरेक्टर्स को all basic damage deal super villain faction दे रही है सिक्सटी परसेंट का। सुपर विलन कैरेक्टर के अगेंस्ट में सिक्सटी परसेंट फैक्शन दे रही है। इससे होगा ये कि वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट या वर्ल्ड बॉस लेजेंड जो भी स्टेजेस तुम यूज़ कर रहे हो, डिस्पैच मिशन या अदर कोई स्टेजेस स्टोरी मोड वगैरह, वहाँ पे ज़रूरत पड़ती तो नहीं है, लेकिन अगर कभी कभार यूज़ करने का मन कर गया तो कर सकते हो, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। पर इसमें जो सुपर विलन के टाइप के जो कैरेक्टर्स है उसके अगेंस्ट में सिक्सटी परसेंट फैक्शन देती है, तो इसका फैक्शन का इस्तेमाल कर सकते हो उन कैरेक्टर से जल्दी स्टेजेस क्लियर करने के लिए। इन कैरेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हो, इन कैरेक्टर के बोनस का इस्तेमाल करते हो कर सकते हो स्टेजेस जल्दी क्लियर करने के लिए। तो यहाँ पर मैं जो है स्पाइडरमैन का एटी के देखो कितना बढ़ गया है यहाँ पर मैं आ, इसका एटी के कितना देख सकते हैं अभी यहाँ पर। स्पाइडरमैन के कैरेक्टर पे क्लिक करो, ये देखो जब भी मैंने थर्टी परसेंट इंक्रीज फिजिकल अटैक वाले कैरेक्टर का इस्तेमाल किया था तो वो जा रहा था एटी के forty eight thousand forty five thousand. तो अभी मैंने इसके साथ में यूज़ किया मैंने गमोरा, जिसके पास में लीडरशिप है fifty five percent increase physical attack. तो यहाँ पर इसमें स्पाइडरमैन का अटैक बढ़ चुका है फोर्टी एट थाउजेंड, समझे, इस तरीके से फ़र्क पड़ता है। तो यहाँ पर मैं कैरेक्टर का एटी के इस तरीके से कर सकता हूँ, और जैसे जैसे कैरेक्टर का एटी के बढ़ेगा वैसे वैसे वो हायर स्टेज क्लियर करेगा। तो यहाँ पर मैं जैसे स्पाइडरमैन के साथ में टीम तुम लेना चाहते हो वैसा तुम कैरेक्टर देख सकते हो स्पाइडरमैन को कौन सा टाइप का अटैक बढ़ा सकता है। तो यहाँ पर मैं कोशिश ये करनी है तुमको कि स्पाइडरमैन के साथ में जो भी तुम टीम लगा रहे हो उसके पास पास में एक तो फिजिकल अटैक होना चाहिए या फिर ऑल अटैक होना चाहिए। ऑल अटैक रहेगा तो ज़्यादा अच्छा है, फिजिकल अटैक है तो ठीक है काम चल जाएगा, उतना कोई बुरा नहीं है। फिजिकल अटैक से सिर्फ फिजिकल अटैक भी बढ़ेगा, लेकिन बाकी वो कोई अदर कैरेक्टर तुमने तुम्हारे साथ में या तुमको यूज़ करना है तो उसके लिए तुम ऑल अटैक यूज़ करते हो तो एनर्जी अटैक और फिजिकल अटैक दोनों चीज़ें बढ़ जाती है। तो ऑल अटैक का कैरेक्टर लेते हो तो ज़्यादा एडवांटेजेस रहेगा। को, कोई दूसरा कैरेक्टर स्पाइडरमैन अगर क्लियर नहीं कर पा रहा है तो दूसरा कैरेक्टर उस स्पाइडरमैन के जगह पे स्विच करके तुम दूसरा कैरेक्टर के साथ में स्टेजेस क्लियर कर सकते हो। इसलिए ऑल कैरेक्टर के जो है जितने ऑल कैरेक्टर मतलब ऑल एटी के प्रोवाइड करने वाले जितने भी कैरेक्टर है उन कैरेक्टर को टीयर थ्री अवेकन कर लेना ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कवर करो। तो इसके अलावा बाकी जो लीडरशिप वाले कैरेक्टर्स हैं उनको पकड़ो, उनको टीयर थ्री अवेकन करो, सपोर्ट कैरेक्टर को पकड़ो, अवेकन और टीयर थ्री करो एंड फटाफट कैरेक्टर की रैंक और जो तुम्हारा कलेक्शन है वो उसको बढ़ाते जाओ। अच्छा माइला <clears throat> उसके बाद में हल्का है, हल्का यहाँ पर मैं पुराने वाले जो यूनिफॉर्म है बाय डिफ़ॉल्ट वो अगर तुम सेट करते हो, अगर तुम्हारे पास में होगा तो ठीक है, तो उसका जो लीडरशिप है वो लीडरशिप चेक करो। ऑल कैरेक्टर्स के लिए थर्टी परसेंट इंक्रीज फिजिकल अटैक, तो ये कैरेक्टर भी thirty percent physical attack provide कर देता है। अगर तुम हल्क टीयर थ्री करते हो या तुम्हारे पास में ऑलरेडी करके रखा है तो तुम भी इसका लीडरशिप का इस्तेमाल कर सकते हो। अभी जो इसका लेटेस्ट वाला जो यूनिफॉर्म है इमोर्टल हल्क, ये लीडरशिप में उतना अच्छा नहीं है। इसके लीडरशिप यूनिफॉर्म चेंज करने के बाद में लीडरशिप चेक करो, मैं जैसा बोल रहा हूँ वैसा करो। यहाँ पर मैं इमोर्टल हल्क की जो लीडरशिप है उसकी लीडरशिप देखो, ऑल डिफेंस है, ऑल डिफेंस है ट्वेंटी फोर परसेंट का, तो ये जो ऑल डिफेंस है ये काम नहीं आने वाला। तो यहाँ पर मैं इमॉर्टल हल्क के साथ में लीडरशिप इसकी बहुत बेकार है, लेकिन पुराने वाला बाय डिफॉल्ट लुक लेते हो हल्का तो वहाँ पर मैं लीडरशिप मिल जाएगा। उसके बाद में जैसे कि अभी मैंने बता दिया साइक्लॉप का कैरेक्टर, साइक्लॉप के कैरेक्टर के पास में लीडरशिप कैरेक्टर है, तो इसको भी चाहो तो अदर कैरेक्टर के साथ में जो भी तुम कैरेक्टर यूज़ कर रहे हो, शेरॉन है, स्टारलॉर्ड है या अदर कोई कैरेक्टर है, उसके साथ में यहाँ पर लीडरशिप कैरेक्टर इस्तेमाल कर सकते हो साइक्लॉप को। ये thirty five percent all attack provide कर देता है सभी कैरेक्टर्स के लिए, ठीक है। तो ये कैरेक्टर का भी इस्तेमाल कर सकते हो लीडरशिप कैरेक्टर के लिए, मतलब लीडरशिप के लिए। समझ गए ना? नहीं समझे तो वीडियो देख लेना। और टास्क मास्टर जैसे सपोर्ट कैरेक्टर है जो कि तुमको साथ में लगाना है स्पाइडरमैन के, और वाइट फॉक्स जैसे कैरेक्टर है, सपोर्ट कैरेक्टर है जो तुमको लगाना है वर्ल्ड बॉस लेजेंड में, वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में, जिससे तुमको स्टेजेस जल्दी क्लियर करने में हेल्प होगी। एंड कुछ अदर कैरेक्टर है जो सपोर्ट कैरेक्टर है, जैसे स्पाइडरमैन के कुछ और टीयर टू कैरेक्टर्स है, अरैक्नेट है, उसके बाद में कुछ स्पीड टाइप के कैरेक्टर है, तो वो मैं दिखा देता हूँ। स्कारलेट स्पाइडर, मैं इसका नाम भूल गया था। स्कारलेट स्पाइडर नाम का एक कैरेक्टर है जिसके पास में लीडरशिप काफ़ी तगड़ी है और सपोर्ट बोनस भी काफ़ी अच्छा है, सपोर्ट कैरेक्टर के बोनस रखता है ये कैरेक्टर स्कारलेट स्पाइडर। तो स्कारलेट स्पाइडर के पास में all characters with the spider sense, all character with the spider sense, इसके पास में सुपर विलन फैक्शन है forty percent and super hero faction है थर्टी फाइव परसेंट का, जो कि ये प्रोवाइड करता है। एंड बाकी के बोनस इसके पास तुम देख सकते हो। तो ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट कैरेक्टर है एंड डैमेज डील काफ़ी अच्छा करता है। तो ये कैरेक्टर के पास में अगर अवेकन या टीयर थ्री होता तो वर्ल्ड बॉस लेजेंड में, नल मेफिस्टो में, वहाँ पर मैं यूज़ करने के लिए काफ़ी अच्छा कैरेक्टर बन जाता है as a support character. But ये इसके पास में ना टीयर थ्री है ना अवेकन है, तो ऐसे कैरेक्टर को टीयर थ्री जल्दी देना चाहिए एंड अवेकन भी जल्दी देना चाहिए। इसके साथ में कुछ और निक फ्यूरी जैसे कैरेक्टर है जिनका तुम लीडरशिप के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ये सपोर्ट कैरेक्टर और लीडरशिप कैरेक्टर दोनों चीज़ें प्रोवाइड कर देता है सुपर हीरो कैरेक्टर्स के लिए, ओनली सुपर हीरो टाइप के कैरेक्टर्स के लिए। तो ये जो यूनिफॉर्म है, ये जो कैरेक्टर है ये इंपॉर्टेंट है, सॉरी यूनिफॉर्म नहीं कैरेक्टर। ओके, आगे चलते हैं। आगे कुछ और शूरी जैसे कैरेक्टर है जिनके पास में अवेकन और टीयर थ्री नहीं है, वो भी काफ़ी अच्छे सपोर्ट कैरेक्टर है, तो वो भी चाहो तो स्पाइडरमैन के साथ में वर्ल्ड बॉस अल्टीमेट में यूज़ कर सकते हो। लेजेंड के लिए तुमको टीयर थ्री अवेकन चाहिए चाहिए वो तुमको लाना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो यहाँ पर मैं ऐसे कैरेक्टर को सेट कर सकता हूँ। अभी यहाँ पर गमोरा नहीं है मेरे पास में, तो चावेज़ है तो चावेज़ का इस्तेमाल कर सकता हूँ। जो भी तुमको कैरेक्टर चाहिए तुम्हारे पास में अवेलेबल होगा कंडीशन वाइज, वैसा तुम यहाँ पर सेट कर सकते हो। और टास्क मास्टर है तो टास्क मास्टर लगा सकते हो, वाइट फॉक्स है तो वाइट फॉक्स लगा सकते हो। बाकी अदर कुछ कैरेक्टर है, इबोनी माव है, यहाँ पर मैं सपोर्ट कैरेक्टर के ऊपर क्लिक करो, क्लिक करने के बाद में जितने भी सपोर्ट कैरेक्टर है सारे दिख जाएंगे। हेला है, साइक्लोप है, उसके बाद में यहाँ पर मैं एबोनीमाव है, मिस्टिक है, कोलोसस है, वेलकरी है एंड मेडुसा भी है। तो ये जो सब कुछ सपोर्ट कैरेक्टर है, कुछ लीडरशिप वाले कैरेक्टर्स है, ये सब ऐसे है, तो इनका इस्तेमाल कर सकते हो बाकी अदर्स कैरेक्टर्स के कंडीशन के हिसाब से। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, धन्यवाद।